यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ आगे बढ़ेंगे 29 अप्रेल को दिल्ली के राम नीला मैदान में कॉंग्रेस की जन आक्रोश रेली होने जा रही है इस्रेली को सफल बनाने के लिए पूर्व मुख्यमंत्री बुपरिंजर सिंग हुड़ा ने भी अपकमर कसली है इसके चलते बुपरिंजर सिंग हुड़ा ने आज दिली स्थित अपने आवास परप्रदीश भर के नेताओं और वरिष्ट कारेकरताओं की मीटिंग बोलाई है इस मीटिंग में कॉंग्रेस के सभी विधायकों, पूर्व विधायकों, सांसदों, पूर्व सांसदों, के कारेकरताओं को आमंत्रित किया गया है जो अपने इलाके में गहरी पैट रखते हैं 25 सप्रेल की मीटिंग में हर्याना के हर कॉंग्रेसी नेता को उसकी क्षंता के अनुसार भीड जुटाने की जिम्मेदारी स्वांपी जाएगी इसे पूर भी कॉंग्रेस पार्टी द्वारा दिली में आए जित दो रेलियों में हर्याना से भुपेंदो सिंग हुड़ा के नेचरतब में लाखों लोगों ने शिर्कत की थी हुड़ा आजकल दिली के अखिल भारतिय आयुर्विज्ञान संस्थान में भरती हैं और स्वास्त्य लाब ले रहे हैं उनके सहयोगियों के मताबिक उनको 25 अप्रेल से पहले अस्पताल से छुटी मिलने की संभावना थी और लेकिन आज जो है हुड़ा ने तो हुड़ा ने तमाब जो कॉंग्रेस के नेता हैं विधायक हैं और जो अच्छे कारे करता हैं जिनकी पैठ अपने इलाखे में बहुत अच्छी हैं सबको निमंतरन दिया है आज बैठेक में बुलाया है और देखना होगा कि कितनी जिम्मेदारी किसको सौंपे जाते हैं कि हुड़ा के तरफ सबकी नजर है इस पर जादा बेट के लिए रुख करते हैं दिली से हमारे समाधाता का अनिल मौर अनिल कितनी बड़ी चुनौती रहे कि हुड़ा के लिए आज बैठेक बुलाई है सबी कांग्रेसी कारेकरताओं को बुलाया है दो दिन पहले एम से चुटी मिल चुकी है अपने आवाद पर है जो बैठक है बैठक का अजेंडर यही रहेगा कि जो 29 थारी की कॉमर्स की रैली है करना कि तो पही जार दारुमदार है हरियाना को फर रहेगा इसी कड़ी में पूर मुख्यमें देग बैठक के तमाम विधायक पूर विधायक सांसद और तो पालिटी के बढ़ेनेता अजे बनाए जाएगी कि आकर कर वनस्तित तारीको राम दिला में ज्यादा जाएगा जाएगा बैठक की बात के बैठक का समय सुबह दासुजेगा रखा गया है लुपेंदर शिंग के आवास पे बैठक उनी हुदा गुट के तमाम बड़े निता यहां पर मौज़त हैं गर अगर हरियाना कुमर्स की बात लाद्र शोक्तावर की तुमारी चाहर जारंडी कु लिए नियुतादेर आज बुपेंदर सिंग्धा की तब से यह पहली बैठक बुलाएगा तो इस बैठक में पार्टी के तो तुमाम नेतिस बैठक में शिक्कत करेंगे उनकी आपे वकाईदा जिम्मेदारिया लगाई जाएगी सभी जो बड़े नेता हैं चाहे अशोक त कि अजिसे मन्च पर आशोक्तवर कि रंच ओदर होते हैं आप पर पर अश्रोक्तावर कि यहां भी है सिम्गधा है यह जो वहाइघक से दूरी बनाएगा लेकिन जो तक दरजर ने मोजब रहेंगे पूराइग सांसाध भी आँव टम विधान सबार लोक्षबाब पत्याश्री पूरो मंत्री वो एक जो लंबी चोड़ी फोद वुपेन से उद्दा के साथ हमेशा रहती है वो लंबी चोड़ी फोद रहेगी जी आपने कहा कि हो सकता है कि अशोक चमर जो खेमा है वो दूरी बनाए रखे इस बैठक से लेकिन रैली से पहले ही इस तरहां का जो दोफ़ाड होना कॉंग्रेस का ये क्या सही है? कोई बी गुलाबी पट्को में नजर आए थे वहीं अशोक तवर के जो कारे करता हो एक अलग रंग की तोपी में नज़र आएगा था ने कोई पगड़ी पहने का तो ऐसे में कॉंगर से पहले ही इस मामले पर काफी सक्त रुक क्यार कर्ब्स के और कहीं हरियाना कॉंगर्स के निताओं की तरफ से भी कहा गया कि वह इस रैली में जो कॉंगर्स पार्टी का जंड़ है उसी में रंग में नजर आएंगे जब लकुल क कहीं जो पहले ही हिदायत मिल चुकी है देखना होगा कि आज क्या कुछ खास रहेगा मास्ता जुनी के लिए बहुत बहुत धन्यमाद आपका अनिल